Sadhguru Designer Wedding Collection, handpicked fabrics and premium brands. Sadhguru Store, Nagina Bagh, Ajmer.
जय हिंद, मैं ललित खत्री और आज है आठ मार्च। आठ मार्च अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस में विश्व भर में सभी देशों में महिलाओं से संबंधित मुद्दों पर चर्चा की जाती है। देश विकसित भी हो सकते हैं, विकासशील भी हो सकते हैं। ये वे मुद्दे होते हैं जो कि उनके सामाजिक रूप से जुड़े हुए होते हैं, आर्थिक रूप से जुड़े हुए होते हैं। उन सभी मुद्दों पर विश्व भर में चर्चा होती है। इसी क्रम में अजमेर में mttv india की कोशिश है कि अजमेर की प्रभावशाली महिलाएं जिन्होंने समाज के लिए कुछ कार्य किया है, समाज के लिए कुछ कार्य कर रही हैं, ऐसी महिलाओं को अजमेर की जनता से रूबरू कराया जाए। इसी क्रम में हमारे साथ आज मौजूद हैं अजमेर की सुप्रसिद्ध बास्केटबॉल खिलाड़ी, महाराणा प्रताप अवार्ड या अरावली अवार्ड विनर सुश्री शालू शर्मा जी। मैम, सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में और आपको अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं।
Thank you.
तो मैम, मैं सबसे पहले तो मैं पूछना चाहूँगा आपसे कि बास्केटबॉल को आपने अपने करियर के रूप में क्यों चुना और कैसे चुना?
बास्केटबॉल एक्चुअली क्या, मेरे फादर हॉकी प्लेयर रहे हैं राजस्थान के।
जी
uh, उस समय राजस्थान यूनिवर्सिटी चलता था, उसके कैप्टन एंड ऑलराउंडर रहे हैं, तो वो घर में स्पोर्ट्स का माहौल है ही, तो उसी की वजह से हम लोगों को शायद ब्लड में स्पोर्ट्स है, इसकी वजह से मेरा ग्राउंड की तरफ रुख होना लाजमी था।
जी जी जी। हम्म।
क्योंकि फादर वहाँ थे, हम साउथ स्कूल में मैं पढ़ी हुई हूँ साउथ स्कूल से, और मेरा घर साउथ स्कूल के पास में है, वहाँ से ग्राउंड मुझे बास्केटबॉल दिखता था, तो I love to go there कि वहाँ पे जाके आप उसको कुछ करो। तो वहीं से मेरा पापा की वजह से मैं इतनी इंस्पायर होके फिर बास्केटबॉल, और फिर मेरे गुरु जो मेरे आइवन सर रहे हैं, उन्होंने मुझे वहाँ तक खींचा और उन्होंने बुलाया, उन्होंने प्रैक्टिस कराई। मुरली सर हैं, आइवन और श्याम सर हैं, इन लोगों ने काफ़ी मतलब अच्छे से मेरे को मोटिवेशन दे के then ground पे मैंने स्टार्ट किया।
आप जब बास्केटबॉल खेल रहे होते हैं तो बास्केटबॉल को आपने अपने करियर के रूप में चुना, कुछ ऐसे क्षण रहे होंगे जब आपको बहुत प्राउड फील हुआ होगा कि आपने बास्केटबॉल को एज अ करियर चुना, मतलब बास्केटबॉल में आपने एज अ प्रोफेशनल आप प्लेयर बने।
हम्म पहले तो जब स्टार्ट किया था तब ये नहीं सोचा था कि मैं इसको करियर या ऐसा कुछ है, क्योंकि पापा को देखती थी तो मुझे लगता था कि मुझे भी कुछ करना है। तो धीरे धीरे जैसे जैसे बास्केटबॉल सीखा गुरुजन से, अपने टीचर्स से, जो भी है, धीरे वहाँ से पहुँचने के बाद फिर जब मैंने फर्स्ट इंडियन कैंप मैंने नाइन्थ क्लास में अटेंड किया था, तब मुझे लगा कि नहीं, इसको और मेहनत करके हम इसको पर जब मैंने उसके बाद मेरा सेकेंड इंडिया कैंप हुआ, उसके बाद मैं इंटरनेशनल लेवल पे गई, इंडिया खेलने के लिए बाहर गई, तब मुझे लगा कि नहीं, अब राइट टाइम है कि इसको करियर के रूप में ले लिया जाए।
जी जी।
उसके बाद मैंने अपना और अच्छे से उसमें मेहनत करके रेलवे ज्वाइन किया है। वहाँ पे मैंने प्रोफेशनली तौर पे, फिर रेलवे ज्वाइन करने के बाद मेरा प्रोफेशनल तौर पे एक स्पोर्ट्समैन बनने का जो सपना था वो मैंने पूरा किया।
अच्छा, अगर आप जैसे अभी फ़िलहाल तो बास्केटबॉल में आप अजमेर बहुत बड़ा नाम है, अगर आप बास्केटबॉल नहीं खेल रहे होते तो बास्केटबॉल के अलावा ऐसा कौन सा खेल है जिसमें आपकी रुचि ज़्यादा है?
बास्केटबॉल यदि मैं नहीं खेल रही होती तो मैं पापा के पीछे पीछे शायद मेरे ख्याल से हॉकी खेल रही होती, और उस समय भी I think उन उनसे वो बहुत अच्छे प्लेयर है तो मुझे लगता है कि मैं उनसे बहुत कुछ सीख सकती थी। वो खेल रही होती है।
हॉकी आप खेल रहे होते हैं, आप ऐसा कह रहे हैं। अच्छा, बास्केटबॉल में आप प्रोफेशनल खिलाड़ी हैं, बास्केटबॉल के अलावा अगर हम बात करें तो ऐसे कौन से क्षेत्र हैं जिनमें आपकी रुचि है?
बास्केटबॉल वैसे रीडिंग मेरा है, आ, जैसे बुक्स वगैरह पढ़ने के लिए, और सबसे बड़ा है कि यदि मैंने बास्केटबॉल चुना है तो मैं छोटे छोटे बच्चों को सिखाना मैं अपने आप में बहुत अच्छा सुकून महसूस करती हूँ कि छोटे बच्चों को ज़्यादा अच्छे से सिखाऊँ, और जो मुझे नहीं आता है मैं कहीं से सीखूँ या व्हाटएवर, तो बच्चों को सिखाना मुझे ज़्यादा अच्छा।
हम्म हम्म जी।
सर मैं दे काफ़ी साल तक मैंने बच्चों को, छोटे बच्चों को, जैसे सावित्री स्कूल के बच्चे हैं या अपने सोफिया कॉलेज के हैं और स्टीफन में बॉयज़ गर्ल्स दोनों को काफ़ी साल तक मैंने उनको सिखाया है, और आज वो बच्चे बड़े हो गए और अपनी अपने क्षेत्र में वो अर्निंग सोर्स भी कर रहे हैं और बच्चों को सिखा भी रहे हैं। तो ये मैंने एक ज़रूर किया है। तो काफ़ी बच्चे हैं जिन्होंने बी पी एड कर लिया, M P Ed, N I S, और अभी स्कूलों में जॉब कर रहे हैं और बच्चों को सिखा रहे हैं।
आ, तो अभी आप अजमेर की जो बालिकाएं हैं, अजमेर की महिलाएं हैं, स्पेशली जो ऐसी बालिकाएं हैं जो कि किसी न किसी खेल में जुड़ी हुई हैं, आगे बढ़ना चाहती हैं, आपकी तरह नाम कमाना चाहते हैं खेलों में, तो आप उनको क्या संदेश देना चाहेंगी?
मैं ये कहना चाहती हूँ कि सबसे पहले तो अपना आत्मविश्वास कब है ना, कभी नहीं खोएं। आप उसमें रहें, डटे रहें और थोड़ा स्ट्रांग रहें। किसी भी चीज़ में आप जब तक पैशन नहीं लेकर आएंगे, मेहनत नहीं करेंगे ईमानदारी से, वो भी आप किसी भी चीज़ को हासिल नहीं कर सकते। तो सबसे पहले कि आप ईमानदारी से मेहनत कीजिए किसी भी क्षेत्र में, चाहे ग्राउंड हो, किसी भी जिसमें भी उनको रुचि हो, बस अपना सेल्फ कॉन्फिडेंस जगा के रखें और खूब मेहनत करें, ईमानदारी से करें, बस करते जाए।
धन्यवाद मैम, और पुनः आपको एक बार और अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं।
Thank you so much, thank you so much.
ये थे हमारे साथ अजमेर की प्रसिद्ध बास्केटबॉल खिलाड़ी महाराणा प्रताप अवार्डी सुश्री शालू शर्मा जी, जिन्होंने कहा कि महिलाएं अपनी जो अपनी आत्मविश्वास उसको निरंतर जगाए रखें। और इसी तरह से हम अजमेर की अन्य महिलाओं जो कि जिनका प्रभाव समाज पर है, जो समाज के लिए कार्य कर रही हैं, किसी न किसी रूप में अजमेर की जनता के साथ जुड़ी हुई हैं, ऐसी महिलाओं को हम निरंतर आपसे रूबरू कराते रहेंगे, आपसे मिलवाते रहेंगे। तब तक के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।